Hello friends, reasoning and computer class में आपका स्वागत है। सो, दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्टेट टू का जो राउंड टू का counselling है वो किस किस स्टेट ने अपना शेड्यूल दे दिया है, उसके साथ साथ किस किस स्टेट्स की अभी तक Cut off रिलीज हो चुकी है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सभी स्टूडेंट्स के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम ऑलमोस्ट हम सारी टाइप की Cut off डिस्कस करेंगे और कुछ डिस्कस करेंगे मॉपअप राउंड से related information. Friends so friends मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप या आपके friends MHT CET 2021 की प्रिपरेशन कर रहे हो 22 की, तो आपके लिए Unacademy लेके आया मराठी और हिंदी लैंग्वेज में दोस्तों ट्वेंटी एट ऑफ नवंबर से PCM के स्टूडेंट्स की बैच, जिसमें आपको मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री जैसे सब्जेक्ट्स आपको PCM के स्टूडेंट्स को पढ़ने को मिलेंगे। और दोस्तों ये आपको पढ़ने को मिलेगा इंडिया की टॉप फैकल्टी, चाहे वो सुनील सर हो, राहुल सर हो, सो दोस्तों उसके साथ डिफ्रेंशिएशन आपको पढ़ने को मिलेगा अंकुश सर की जो टॉप फैकल्टीज़ है Unacademy की। उसके बाद आपको दोस्तों सुनील शिंदे सर से डाउट क्लियरिंग सेशंस भी आपको साथ साथ मिलेंगे। तो PCM के बच्चे इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। ये बैच ट्वेंटी एट ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो चुका है और उसके बाद इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में आपके साथ दे दूँगा। और दोस्तों अगर आप PCMB के स्टूडेंट्स हो जहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ और बायोलॉजी तक करना है तो आपको मिलेगा दोस्तों ट्वेंटी एट नवंबर से ये बैच भी स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। सुबह आठ बजे से ये बैच स्टार्ट है। आपको पढ़ने को मिलेगा मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स पढ़ने को मिलेगा, मोशंस की आपके बायो केमिस्ट्री के टॉपिक्स मिलेंगे दोस्तों, उसके बाद डिफ्रेंशिएशन पढ़ने को मिलेगा, डाउट क्लियरिंग सेशन मिलेंगे आपको श्रद्धा मैम से। तो जो टॉप फैकल्टी है Unacademy की वो आपको इसमें आपकी हेल्प करेगी। उसके साथ फ्रेंड्स अगर आप PCB के स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए Unacademy लेके आया हिंदी और मराठी लैंग्वेज में आपको MHT CET 2021 के PCB का बैच जो बैच ट्वेंटी एट ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो रहा है। इस बैच में आपको केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स और बेसिक कंसेप्ट ऑफ मैकेनिक्स आपको पढ़ने को मिलेगा। अगर आपको MHT CET 2021 का क्रैक करना है तो Unacademy आपके लिए लेकर आया बेस्ट फैकल्टी ऑफ इंडिया, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप मेरा रेफरल कोड यूज़ करते हो RC2020 जो मैं आपको दिखा देता हूँ, तो आपको मिलेगा अमेजिंग टेन परसेंट का discount. So friends you can use this referral code RC2020 जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में आपके साथ इसके साथ कोड भी शेयर कर दूंगा और जो लिंक भी शेयर कर दूंगा। तो चलते हैं दोस्तों अपने वीडियो के कंटेंट के, जिसके ऊपर हम डिस्कस करने वाले ऑफिशियल Cut offs. सो फ्रेंड्स सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं राजस्थान स्टेट के बारे में। तो अगर आप राजस्थान स्टेट से हो तो आपके लिए एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है दोस्तों। ये नोटिफिकेशन है important information for the candidate willing to resign from Rajasthan state round one seat. तो दोस्तों इसमें बोला गया है कि जो भी बच्चे राजस्थान स्टेट से बिलोंग करते हैं और वो राउंड वन सीट की सीट को एग्जिट करना चाहते हैं, so they need to send a mail to this particular mail ID, मतलब chairman NEET U G two hundred twenty at the rate Gmail dot com को उनको एक मेल करना है कि उस राजस्थान की सी राउंड वन की सीट है उसको छोड़ना चाहते हैं। तो उससे उसको क्या होगा कि बच्चों ने जो फीस जमा कराई है उनको इसके साथ साथ वो आपको वापस रिफंड होगी। तो उसमें लिखा हुआ है such a candidate shall then print the e this email and visit the government dental college Jaipur में आपको विजिट करना है with the fees receipt of collecting the original document and fees. तो मतलब इससे क्या होगा कि जब आप इनको लेके जाओगे, आप सबसे पहले आपको एक मेल करना है मेल करके आप बोलोगे कि मुझे राउंड वन की सीट है वो छोड़नी है, तो आप जैसे इस मेल को करोगे तो आपको उस मेल का फोटोकॉपी, उसके साथ साथ जैसे कि आपने पेमेंट किया, चाहे वो ऑनलाइन किया हो या फिर आपने किसी चेक या डीडी के थ्रू किया हो, उसकी फोटो जो उसकी रिसिप्ट लेके आपको जानी है राजस्थान डेंटल कॉलेज जो जयपुर में है वहाँ पे जाना है। उससे आपको क्या होगा कि जो भी आपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वहाँ पे सबमिट किए थे वो आपको रिटर्न कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये है राजस्थान के स्टूडेंट्स के लिए अपडेट, और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का भी उन्होंने एक प्रोसीजर बता रखा है। तो जितने भी बच्चे राजस्थान स्टेट से बिलोंग करते हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। अब चलता हूं दोस्तों राउंड टू की जिस स्टेट ने काउंसलिंग जारी की है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों अगली अपडेट है मध्य प्रदेश के स्टूडेंट्स के लिए। तो जो भी बच्चे मध्य प्रदेश के NEET state quota two की वेट कर रहे हैं उनके लिए अपडेट है दोस्तों। दोस्तों उन स्टूडेंट्स के लिए अपडेट है कि उनका जो राउंड टू की काउंसलिंग का state quota round two counselling है उसका शेड्यूल आ चुका है। सो दोस्तों पब्लिकेशन ऑफ वैकेंसीज आपका जो पब्लिश होगा वो नौ दिसंबर को राउंड टू जो स्टेट कोटा की जितनी भी खाली सीटें हैं वो पब्लिश की जाएंगी। तो नौ दिसंबर को आपको वेट करना है एमपी के स्टूडेंट्स को। उसके बाद दोस्तों आपका चॉइस फिलिंग और लॉकिंग जो है वो आपका दस दिसंबर से बारह दिसंबर तक को आपका टाइम दिया जाएगा, तीन दिन का आपको टाइम दिया जाएगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों पंद्रह तारीख को आपको जो अलॉटमेंट ऑफ सेकंड राउंड का है वो रिजल्ट आपके सामने स्क्रीन पे होगा। तो दोस्तों आपको दस से बारह तारीख, तो दस से बारह दिसंबर तक आपका एमपी का second round state quota counselling का टाइम आने वाला है दोस्तों। और उसकी जो मेरिट लिस्ट है वो पंद्रह दिसंबर को अनाउंस होगी। उसके बाद दोस्तों आपको रिपोर्ट जो करना है सोलह दिसंबर से बीस दिसंबर के बीच में करना है, और उसको अगर आप अपग्रेडेशन वगैरह कुछ चाहते हो तो सोलह से बीस तक करना है। तो ये दोस्तों ये शेड्यूल है, ये मध्य प्रदेश के लिए, जो भी बच्चे एमपी स्टेट से बिलोंग करते हैं मध्य प्रदेश से, उनके लिए ये शेड्यूल जारी कर दिया है। सेकंड राउंड जो काउंसलिंग का शेड्यूल है वो जारी कर दिया है। उसके फ्रेंड बाद फ्रेंड्स जो भी बच्चे केरला से बिलोंग करते हैं, केरला स्टेट से, तो केरला का जो अलॉटमेंट लिस्ट है वो जारी कर दिया गया है। So this is the allotment list for the Kerala, जहाँ पे केरला के स्टूडेंट्स के रोल नंबर दिए गए हैं और उसके साथ साथ उनका जो केरला जो रैंक है वो दिखाई दी है, उसके बाद कॉलेज के नाम बताए हैं। तो आप देख सकते हो बच्चों का अलॉटमेंट रैंक, ये स्टेट रैंक बताई गई है, रोल नंबर बताए गए हैं। उसके बाद दोस्तों उनको कौन सा कॉलेज एलोकेट हुआ है, तो ये केरला के स्टूडेंट्स के लिए सभी के लिए अपडेट है कि केरला के लिए complete लिस्ट हो गई है, जिसको मैं अपने Telegram Channel पर शेयर कर दूंगा। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जितने भी बच्चे केरला स्टेट से हैं वो इस कंप्लीट वन एटी जो पेजेस का डॉक्यूमेंट है इसको देख सकते हैं और उसको किस कॉलेज स्टूडेंट को कौन सा कॉलेज एलोकेट हुआ है वो चेक कर सकते हैं। उसके साथ फ्रेंड्स अगर बच्चे स्टेट कोटा की जो जो काउंसलिंग हो चुकी है पर स्टेट के हिसाब से राउंड वन की, उसके बारे में कट ऑफ का पता लगाना चाहते हैं, so this is the complete share sheet where they can see their cut off. तो राजस्थान की छः सौ बाईस रही है। अगर मैं जब जनरल की बात करूँ तो राजस्थान में छः सौ अट्ठाईस जनरल की रही है। उसके बाद महाराष्ट्र की पाँच सौ इक्यासी रही है, उत्तराखंड की पाँच सौ बयासी रही है, छत्तीसगढ़ की पाँच सौ साठ रही है, पाँच सौ चौहत्तर रही है दोस्तों वेस्ट बंगाल के प्रोविजनल जो लिस्ट है, हरियाणा की छः सौ सोलह, मध्य प्रदेश की पाँच सौ सड़सठ, और कर्नाटका में रैंक के हिसाब से अड़तालीस हज़ार दो सौ अट्ठासी, पंजाब की सोलह हज़ार आठ सौ चौंसठ और उत्तर प्रदेश की अनरिजर्व कैटेगरी की कट ऑफ रही है छः सौ दस। तो ये सारी की सारी कट ऑफ जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ये सारी सारी उत्तर प्रदेश की जनरल कैटेगरी की कट ऑफ है। यहाँ पे यू आर मतलब जनरल कैटेगरी, उसके बाद राजस्थान का ई डब्ल्यू एस, फिर ओ बी सी कैटेगरी, फिर गाइस एस सी कैटेगरी और एस टी कैटेगरी है। तो सबसे ज़्यादा कट ऑफ राजस्थान स्टेट को देखने को मिली, जहाँ पे यू आर की कट ऑफ छः सौ अट्ठाईस गई, जो नंबर वन पे अभी तक कट ऑफ गई है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें तो हरियाणा की कट ऑफ गई छः सौ सोलह नंबर। उसके बाद दोस्तों अगर तीसरे नंबर पर बात करें तो उत्तर प्रदेश की जो कट ऑफ है आप देखोगे छः सौ दस नंबर उत्तर प्रदेश की कट ऑफ गई है। उसके बाद अगर हम ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात करें तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में भी राजस्थान ने काफ़ी ज़्यादा गई है, छः सौ बाईस नंबर राजस्थान में ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ गई है। और उसके बाद छः सौ ग्यारह नंबर गई है हरियाणा में और छः सौ छः नंबर गई है ई डब्ल्यू एस में दोस्तों उत्तर प्रदेश की। तो अगली हम कट ऑफ की बात करें यहाँ पे दूसरे स्टेट के बारे में तो आपको पता चलेगा कि जो सबसे कम कट ऑफ दोस्तों देखने को मिली है वो छत्तीसगढ़ में देखने को मिली है। आप देखिए दोस्तों छत्तीसगढ़ में ये कट ऑफ काफ़ी कम रही है, पाँच सौ साठ यू आर की कट ऑफ रही है, पाँच सौ अट्ठारह E W S category cut off रही है और पाँच सौ सत्तावन जो है वो वो ओ बी सी की कट ऑफ रही है। और उसके बाद चार सौ चौवन जो कट ऑफ रही है वो एस सी की और थ्री फोर्टी नाइन एस टी की कट ऑफ रही है। हरियाणा में भी दोस्तों छः सौ ग्यारह नंबर में आप देखोगे ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ छः सौ ग्यारह, ओ बी सी में बी सी ए की कट ऑफ हरियाणा में पाँच सौ अठहत्तर गई है, बी सी बी की छः सौ दो गई है। पंजाब में भी दोस्तों कट ऑफ रैंक्स पे मैंने यहाँ पे दिखाई है कि जनरल में जो रैंक कट ऑफ गया है वो सोलह हज़ार आठ सौ चौंसठ गया है। उसके बाद दोस्तों ओबीसी में पंजाब का गया पचास हज़ार तीन सौ बानवे गया है और बैकवर्ड एरिया की गई है बीस हज़ार दो सौ पचासी। उत्तर प्रदेश में कट ऑफ काफ़ी हाई देखने को मिली कि छः सौ छः नंबर गया स्टेट कोटा राउंड वन का, ई डब्ल्यू एस का छः सौ दस गया जनरल का, छः सौ छः गया है ओबीसी का, छः सौ चार सौ सत्तावन गया है दोस्तों एससी का और दो सौ पैंसठ गया एसटी का। तो ये कंप्लीट कट ऑफ मैंने आपको स्टेट कोटा की दिखा दी। अब चलते हैं दोस्तों ए आई क्यू round two की कट ऑफ के ऊपर। ये दोस्तों ए आई क्यू round two की कट ऑफ आपके सामने स्क्रीन पे विजिबल है। सेकंड राउंड की आप देख सकते हो यू आर की रही है पंद्रह हज़ार अड़तीस, मार्क्स में छः सौ ग्यारह, ओ बी सी की तेरह हज़ार चार सौ तेईस, ई डब्ल्यू एस की चौदह हज़ार तीन सौ नवासी, एस सी की इक्यासी हज़ार एक सौ इक्कीस, एस टी की रही है छियानवे हज़ार छियानवे हज़ार सात सौ उनसठ। और एम्स की जहाँ कट ऑफ बात करते हैं, एम्स की जनरल की रही है सात हज़ार पाँच सौ पचहत्तर, ई डब्ल्यू एस की रही है नौ हज़ार चार सौ सोलह, ओ बी सी की रही है आठ हज़ार तीन सौ चौरासी, एस सी की रही है राउंड टू की सैंतालीस हज़ार आठ सौ चौबीस, एस सी एस टी की रही है छियासठ हज़ार पाँच सौ साठ और ई डब्ल्यू एस की रही है नौ हज़ार चार सौ सोलह। तो दोस्तों ये है सभी स्टेट्स की cut off A I Q round की, मैंने स्टेट कोटा की। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ एक नई अपडेट के साथ, तब तक के चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको डॉक्यूमेंट चाहिए तो आप मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उसको ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आती है तो फ्रेंड्स लाइक एंड सब्सक्राइब करना, क्योंकि इससे मिलेगी आपको अपने स्टेट्स की अपडेट्स।